हाय फ्रेंड, जमुना किचन में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी है, आज मैं पूड़ी बना रही हूँ। एक कटोरी मैंने आटा ले लिया है छान कर, और ये इस, इसकी मैंने पूड़ी बना रही है। और ये मैं नमक डाल दिया स्वाद के अनुसार पूड़ी में, जितनी ज़रूरत है उतनी के। और आज मैं पूड़ी के अंदर जीरा ऐड कर रही हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट लगे पूड़ी। और ये जीरा डाल दिया मैंने चुटकी भर, और ये मैंने चुटकी भर ये अजवाइन डाल दी है ताकि पूड़ी में बहुत ही अच्छा टेस्टी आए। और मैंने अब एक गिलास पानी ले लिया है और मैं आटा लगाती हूँ। इस आटे को ऐसे कर लेना है। और मैंने ये गिलास पानी ले लिया है और मैं आटा लगाती हूँ। ऐसे मैंने आटा लगा रही हूँ। ये ज़्यादा गीला नहीं करना है, आटे को मीडियम साइज़ का रखना है। ज़रूरत के मुताबिक थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर लेना है। ये आटा तैयार हो गया है, ये आटा लगा लिया मैंने। अब इसको पाँच मिनट तक आटे को रख देते, तब तक तेल गरम कर ले कढ़ाई में। और मैं एक गिलास पानी यूज़ किया, एक गिलास में भी थोड़ा पानी बच गया है। और ये बहुत ही अच्छा आटे लगा लिया मैंने। अब इसको पाँच मिनट रख देते हैं। अब तेल गरम कर लेते हैं कढ़ाई में तब तक।
लेकिन वो बात नहीं
आटा को पाँच मिनट हो गया है और ये अच्छा, बहुत ही अच्छा ये आटा तैयार हो गया है और ये बहुत ही अच्छा हो चुका है ये आटा। अब इसके लोहे बना लेते पूड़ी के लिए। तेल भी गरम चढ़ा दिया है। अभी तेल गरम हो रहा है, तेल चढ़ा दिया मैंने कढ़ाई पे। ये मैं पूड़ी बना ली हूँ और ये पूड़ी को मैं
आपका लिए बेहतरीन आदत तुम्हारे
सारा आटा की पूड़ी बना ली हूँ और ये कढ़ाई में डाल दी है इस पूड़ी को।
गाड़ी जो
बहुत ही आसान तरीका पूड़ी बनाने का, कोई खास झंझट नहीं है और पूड़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है।
अपनी गाड़ी की बैटरी जो है अगर नहीं जो है
ये सारा आटा की मैंने ऐसे पूड़ी बना ली है।
आपका आपका बंगला जो लाइट से कटवाने पानी के अंदर कटवाने
तो पूरी पूड़ी ऐसे फूल चुकी है।
तो अरबी नहीं जाएगा। आप पानी के पानी लाएगा बात
और राजस्थान में बहुत ही पूड़ी बनती है और फेवरेट भोजन है पूड़ी का, बहुत ही ढाबे में भी बहुत बनती है ये।
तो थोड़ो पड़ गयो।
तो इस पूड़ी को निकाल लेते हैं इसे।
हमारे खुद की जेब में लेके आपको
ये मैंने पूड़ी निकाल ली है, ये बना ली है सारा आटा की।
तो
ये पूड़ी बन के तैयार हो गई है पूड़ी।
और कौन
गैस को बंद कर देते हैं
पानी में बहुत पानी।
और ये पूरी पूड़ी बन चुकी है। पूड़ी बना ली है और ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है और लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाइए और धन्यवाद आपको।